Hello champions, welcome back to let's score 100। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो है print Comes To Europe. दोस्तों मुझे पता है आप लोगों को वाइन एंड ऑलिव प्रेस क्या है, लेड मोल्ड क्या है, ये ट्रिंकेट क्या है, ये समझने में आप लोगों को बहुत दिक्कत होती है। बट आज आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल दूर हो जाएगी। आप केवल ध्यान से इस वीडियो को देखिए और सुनिए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं न केवल आपको अच्छे से ये समझ में आएगा बल्कि आपको एट द सेम टाइम बहुत ही आसानी से लर्न भी हो जाएगा। तो चलिए आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो हमारा जो आज का टॉपिक है that is print comes to Europe. दोस्तों लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा कि आ, प्रिंट जो है वो ईस्ट एशिया में प्रिंट टेक्नोलॉजी बेसिकली बोलेंगे, वुड ब्लॉक की जो प्रिंट वुड ब्लॉक जो टेक्नोलॉजी थी वो एशिया में डेवलप हुई, राइट, मेजरली चाइना में। उसके बाद ये रहा चाइना, चाइना से जो बुद्धिस्ट मिशनरी थे उन्होंने इसको जापान अपने साथ लेके गए, राइट, और ये रहा अपना कोरिया। सो बेसिकली ये इन तीन कंट्रीज को क्रेडिट जाता है, चाइना, कोरिया एंड जापान। यहां से प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी डेवलप होकर के अब कहां पहुंच जाएगी ये, यूरोप। ये देखिए चाइना से सिल्क रूट के थ्रू, देखिए ये जो सिल्क रूट है, ये देखिए रेड वाला, ये लैंड वाला सिल्क रूट है जो रेड से है। ये देखिए चाइना से प्रिंट देखिए इटली पहुंच रहा है, ये चाइना से ये अपना पहले देखिए ये वेस्ट एशिया है, ईरान वगैरह है, यहां से होते हुए देखिए ये चाइना से ये प्रिंट इटली पहुंच गया, राइट। आइए इसी ही सब बातों के बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। और एक चीज देखिए, ये जो रेड से है वो लैंड रूट है सिल्क रूट का, और ये जो ब्लू से है, blue one is waterways, right, इनके थ्रू लोग, आ, ये भी सिल्क रूट ही है। तो बेसिकली रेड वाला लैंड रूट है और ब्लू वाला वाटरवेज है, राइट, शिप्स वगैरह से लोग ट्रेवल करते थे। चलिए अब देखते हैं। So print technology comes to Europe कैसे, आइए समझते हैं। देखिए, for centuries silk and spices from China flowed into Europe through the silk route. हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया कि सिल्क रूट के थ्रू बेसिकली ये मेजर ट्रेड रूट था उस टाइम का सिल्क रूट, राइट, मेडिवल और एंशिएंट टाइम्स में, है ना। अब क्या हुआ, बात को समझिए आप लोग। तो सिल्क जाता था, स्पाइसेस जाता था, और भी सामान जाते हो, होंगे सिल्क रूट से, ट्रेड होता था आपस में। तो उसी सिल्क रूट से पहले तो चाइनीज पेपर, पहले चाइनीज पेपर यूरोप पहुंचा और उसके पीछे पीछे मार्को पोलो अपने साथ प्रिंट टेक्नोलॉजी भी इटली लेकर के पहुंचे। आइए देखते हैं कैसे। देखिए, in the eleventh century Chinese paper reached Europe. अब एक चीज आप लोगों को मैं शेयर करना चाह रहा हूं, चाइना में जो पेपर था वो सेकेंड सेंचुरी, चाइना में पेपर बनाने की टेक्नोलॉजी, कागज पेपर बनाने की टेक्नोलॉजी सेकेंड सेंचुरी में चाइनीज लोगों ने डेवलप कर दी थी। लेकिन देखिए यूरोप पहुंचते पहुंचते eleventh century, basically after 900 years, माना कि उस समय ट्रांसपोर्टेशन इतना अच्छा नहीं था आज, आज के जैसा कि 18 से 20 घंटे में आप दुनिया के किसी भी कोने में पहुंच सकते हो, राइट। लेकिन फिर भी चाइना वालों ने इसे छुपा के जरूर रखा होगा। सो सेकेंड सेंचुरीज में पेपर बनाने की टेक्नोलॉजी चाइना में आ, आ, उन लोगों ने डेवलप करी और उसे यूरोप पहुंचने में उसे 900 इयर्स लग गए। आप देखिए ना खुद, देखिए इलेवेंथ सेंचुरी में पहुंचा, राइट, वाया सिल्क रूट, क्योंकि ट्रेड रूट वही था, राइट। पेपर, अब पेपर पहुंच गया था, जब पेपर मिल गया तो भाई हाथ से लिखाई तो हो ही सकती है। देखिए paper made possible the production of manuscripts. Manuscript क्या होता है? कोई भी चीज वो डॉक्यूमेंट हो सकता है या कोई बुक हो सकती है जो हाथ से लिखी जाती है। ध्यान दीजिए, वन मार्कर आ सकता है, तो आप लिख सकते हैं एनी डॉक्यूमेंट और book written by hands is known as manuscript. One marker आपका तैयार हो गया। उसके बाद आया carefully written by scribes. Scribe क्या होता है? जब लोग, जब आप लोग एग्जाम में आगे वाले की या बाजू वाले की देख करके हूबहू नकल उतार देते हैं तो वो वही काम स्क्राइब भी करता था, राइट। एक जो आ, मतलब एक प्रिंटेड कॉपी तैयार हो जाती थी, फिर उसी को देख करके ध्यान से, बेसिकली आप मजाक में आप स्क्राइब को चीटर भी बोल सकते हो, देख के हूबहू आप लोगों जैसे उतार देता था। देखो मैं नहीं बोला आप लोग चीटर हो, मजाक में बोल रहा था। चलिए ठीक है। So paper made possible the production of manuscripts and scribes. तो मैन्युस्क्रिप्ट और स्क्राइब दोनों हम लोगों ने समझ लिया। देन ध्यान दीजिए, ये है मार्को पोलो भाई साहब। ये देखिए इनके हाथ में मैप भी है। ये एक्सप्लोरर थे। एक्सप्लोरर का मतलब बेसिकली होता है कि एक ऐसा पर्सन, एक ऐसा व्यक्ति जिन प्लेसेस के बारे में या जिन चीजों के बारे में, बेसिकली प्लेसेस एंड, हाँ प्लेसेस एंड जिन प्लेसेस के बारे में बहुत कम जानकारी होती है दुनिया को, आ, उन चीजों को ये लोग दुनिया के सामने लाते हैं और they are very fond of you know visiting new places basically. तो मार्को पोलो भी उसी कैटेगरी में थे। और आपको पता ही होगा, आ, मार्को पोलो की कंट्री से तो थे जिन्होंने आ, अमेरिका, अमेरिका की डिस्कवरी करी थी, बेसिकली अमेरिका को खोजा था, राइट। चलिए देखते हैं फिर कोलंबस ने, है ना। देन इन 1295, ध्यान दीजिए पेपर कब पहुंचा? पेपर पहुंचा इलेवेंथ सेंचुरी में, पेपर पहुंचा यूरोप में इलेवेंथ सेंचुरी में, राइट। और अब प्रिंट टेक्नोलॉजी कब पहुंच रही है? मार्को पोलो के साथ थर्टींथ सेंचुरी में।
थर्टीन सेंचुरी में। आफ्टर 200 इयर्स अब पहले पेपर पहुंचा और फिर अब प्रिंट टेक्नोलॉजी अपने साथ, wood block printing technology Marco Polo अपने साथ चाइना में देखा होगा, और कई कई सालों तक चाइना में रुके थे, खूब टहलते थे, सारी चीजों को ध्यान से देखते थे, है ना। Then in twelve ninety, twelve one two nine five Marco Polo a great explorer return to Italy, ये इटली के थे, after many years of exploration of China, mean he must have stayed for many years in China. जैसा कि इसमें लिखा है, China already had the technology of, ध्यान दीजिए, वुड ब्लॉक प्रिंटिंग, हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, China, Korea and Japan, wood block printing, right. Marco Polo brought this knowledge back with the back with him. हाँ, इसी के साथ एक चीज मैं आप लोगों से बोलना चाह रहा था कि जैसे कि जो बुद्धिस्ट मिशनरीज थे वो प्रिंट टेक्नोलॉजी अपने साथ जापान ले गए, राइट। उसके बाद वुड ब्लॉक प्रिंटिंग की जो टेक्नोलॉजी थी जापान पहुंच गई, और जापान में एक बहुत ही फेमस बुक लिखी गई थी, राइट। वो बुक, उस बुक का नाम क्या है और वो बुक किस ईयर में लिखी गई थी, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए, नाउ इटालियंस, अब चूंकि मार्को पोलो ने टेक्नोलॉजी इटली में पहुंचा दी, तब क्या हुआ, now Italians began production producing books with wood blocks and soon the technology spread to other parts of the Europe. एक फर्क आप लोग देखिएगा, चाइना से जापान पहुंचने में प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को कितना टाइम लगा, चाइना में बुक्स कब से छपने लगी थी, एडी 594। ध्यान दीजिए आप लोग, चाइना में चाइना में बुक्स कब से छप छपने लगी थी, एडी 594। और उसे जापान, देखिए ये देखिए, ये रहा आपका चाइना और ये रहा जापान, देख रहे हैं बिल्कुल बहुत कम दूरी है, बट प्रिंट टेक्नोलॉजी पहुंचने में कितना टाइम लगा, चाइना से जापान पहुंचने में कितना टाइम लगा, आप लोग जानते हैं 768, 768 यानी एट्थ सेंचुरी, 200 इयर्स लग गए। मतलब इतनी प्रिंट टेक्नोलॉजी को चाइना से जापान पहुंचने में 200 इयर्स लग गए, राइट। लेकिन अब आप यूरोप में देखेंगे विद इन 100 इयर्स जैसे ही इटली पहुंचती है प्रिंट टेक्नोलॉजी, मार्को पोलो लेके जाते हैं, बहुत तेजी से पूरे यूरोप में फैल जाती है प्रिंट टेक्नोलॉजी। अब सवाल यह होता है कि इस पर्टिकुलर स्लाइड पे एक टॉपिक हमारा चूंकि पूरा हो चुका है, इस पे क्वेश्चन क्या बनेगा, इस पे बेसिकली क्वेश्चन नहीं बन सकता है। Discuss how print reached Europe, right. Two marker या थ्री मार्कर बन सकता है, डिपेंडिंग ऑन आप अपने आंसर को बड़ा या छोटा करके लिख सकते हैं। Now we will move to the next slide. अब देखिए ये, वेट अ मिनट, Printed books and aristocratic circles and monastic libraries, समझते हैं। अब चूंकि मार्को पोलो के साथ प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी पहुंच गई इटली और धीरे धीरे यूरोप में भी फैल जाएगी, लेकिन जो प्रिंटेड बुक्स था उसको लेकर के एरिस्टोक्रेटिक सर्कल्स, एरिस्टोक्रेटिक सर्कल्स मतलब ultra rich people like Ambanis, Birlas and Tatas of today's India, right. And ये जो मोनेस्टिक लाइब्रेरीज, ये जो मोनेस्टिक लाइब्रेरीज होती थी काफी रिच होती थी, क्योंकि जितने रिच पीपल होते थे वो डोनेशंस दिया करते थे, तो मोनेस्टिक लाइब्रेरीज के पास भी पैसे की कमी नहीं होती थी। और एरिस्टोक्रेटिक सर्कल्स तो आप लोग जानते हैं पैसे के अल्ट्रा रिच होते हैं, पैसे की कमी नहीं होती। अब देखिए क्या हुआ वहां पे, अब प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी तो पहुंच गई मार्को पोलो के साथ, इटली यूरोप में फैल रही है, बट लग्जरी, अब देखो दो क्लास हो जाएगा हमेशा इस दुनिया में, हमेशा दो क्लास रहेगी, रिच और पुअर, हमेशा जब तक दुनिया रहेगी तब तक। ये देख लीजिए कितने कितने समय पहले से चली आ रही है। Luxury editions were still hand written on very expensive vellum. Vellum देख लीजिए क्या होता है। वेलम बेसिकली एक एनिमल की स्किन होती है, बेसिकली ये आ, गोट हो सकती है, शिप हो सकती है या काफ हो सकता है उस, और काफी ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है, कई बार उसे ड्राई करना पड़ता है, कुछ केमिकल प्रोसेस करने होते हैं, तब वो पेपर जैसा पतला हो जाता है, राइट। उसे वुडन फ्रेम पर खींच करके रखा जाता है ये एनिमल स्किन को, पेपर बनाने का काफी लंबा प्रोसेस होता है। तो ये जो वेलम होता था वो काफी एक्सपेंसिव होता था, meant for aristocratic circles and rich monastic libraries. तो ये लोग वो प्रिंटेड वाली बुक्स नहीं पढ़ते थे, ये लोग इन लोगों के लिए बुक्स हाथ से लिखी जाती थी और वेलम पे लिखी जाती थी। एंड इतना ही नहीं, ये तो रिच रिच लोगों का सर्कल था, monastic libraries and rich people, they laughed at printed books. और उनको क्या बोलते थे? बोलते थे अरे यार तो चीप चीज है, हमारा तो स्टेटस है, हम हाथ से लिखी बुक। अच्छा एक चीज आप लोग जान करके, मतलब बेसिकली आप लोग जानते ही होंगे कि आज भी जो आ, क्या बोलेंगे उसकी आ, जो रोल्स रॉयस की गाड़ियां होती है, आज भी वो हाथ से ही बनाते हैं और हर कस्टमर के लिए अलग डिजाइन, आप जैसा चाहो ऑर्डर देके बनवा लो। ऐसा नहीं कि महिंद्रा और मारुति की जो गाड़ियां हम लोग यूज करते हैं कि सारी एक जैसी ना, कस्टमाइजेशन, आप पैसा दीजिए, आप रोकड़ा खर्च कीजिए, आप जैसा कहेंगे वैसा बना के दे देंगे। तो वो चीज उस समय भी थी, आज भी है, राइट। तो उसी तरीके से बेसिकली इस पे अगर आपका दो नंबर का क्वेश्चन बन सकता है कि जो आ, या रीजनिंग और असर्शन में आ सकता है कि जो रिच सर्कल था, रिच सर्कल था, या जो बेसिकली एरिस्टोक्रेटिक सर्कल था या मोनेस्टिक लाइब्रेरीज थी, उनका क्या उनका क्या नजरिया था, उनका क्या परसेप्शन था टुवर्ड्स प्रिंटेड बुक्स, इस तरह का क्वेश्चन कुछ आ सकता है, है ना। तो ये आप लोगों ने देख लिया। अब देखिए भाई, सभी तो पैसे वाले होते नहीं, उस समय जो स्टूडेंट्स थे और मर्चेंट्स थे, जो अल्ट्रा रिच नहीं थे, जो प्रिंट ने इन लोगों की काफी हेल्प करी, किन की? Merchants and students in the university towns. Students, जाहिर बात है स्टूडेंट, जब हम लोग स्टूडेंट होते हैं तो हमेशा पैसे की कमी रहती है, राइट। तो merchants and students in the university towns bought the cheaper printed copies. ये देखिए, ये जो चीपर प्रिंटेड कॉपीज थी ये वो ऐसी दिखती थी, ये चीपर प्रिंटेड कॉपीज, राइट। और ये भी ये हाथ से लिखी हुई है, ये देखिए हाथ से लिखी हुई है, और देखिए कितनी अच्छी सजावट हुई है। ये रिच लोगों की, ये एरिस्टोक्रेटिक सर्कल्स के लिए लिखी हुई बुक है। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगली साइड पे क्या है। नाउ वी हैव रीच्ड, अब जैसे प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी यूरोप पहुंच चुकी थी, राइट, इटली पहुंची, इटली से यूरोप में फैल गई, राइट। अब देखिए, how was the increase in demand for books met in Europe. Europe में अब जैसे मैंने आप लोगों को भी समझाने की कोशिश करी कि चाइना से जापान पहुंचने में प्रिंटिंग को 200 इयर्स लग गए, राइट। लेकिन जैसे ही इटली पहुंचती है विद इन 100 इयर्स पूरे यूरोप में फैल गई, राइट। तो आप लोग इससे क्या कंक्लूजन निकालेंगे कि नॉलेज शेयर करना चाहिए, उससे डेवलपमेंट होती। अब देखिए अगर इटली वाले छुपा के बैठे रहते चाइना की तरह, तो क्या ये जर्मनी पहुंच पाती? तो क्या गुटेनबर्ग printing press बनाते? होता, बट बहुत डिले होता। तो नॉलेज आप लोग भी शेयर किया करिए, नॉलेज शेयर करने से बढ़ती है। ये बात बिल्कुल किसी ने बिल्कुल सही बोली है, ये बात अपने आप में आज फिर साबित होती है, राइट। मैंने प्लान नहीं किया, बातों में ऐसे निकल आई कि नॉलेज शेयर करने से बढ़ती है, राइट। अब देखते हैं, तो बेसिकली इस पर क्वेश्चन बनता है, इस पर क्वेश्चन बनता है कि how was the increase in demand for books met in Europe in fourteen century Europe. अब सारे लोग बुक पढ़ना चाह रहे थे, बट इतना हाथ से लिख करके इतने ज्यादा बुक्स तो मतलब आ, नहीं बन सकती ना। लोगों ने स्क्राइब्स भी अपॉइंट किए कि एक एक जो पब्लिशर होते थे, पहले जो केवल रिच मतलब एरिस्टोक्रेटिक सर्कल्स होते थे, यानी अल्ट्रा रिच पीपल होते थे, केवल वही स्क्राइब्स अपॉइंट करके बुक लिखवाते थे। लेकिन अब तो यूरोप में, यानी फोर्टीन सेंचुरी के यूरोप में जो बुक सेलर्स होते थे वो ढेर सारे फिफ्टी फिफ्टी सब्सक्राइबर वो स्क्राइब्स रखते थे, सब्सक्राइबर नहीं स्क्राइब्स रखते थे और बुक्स लिखवाते थे। लेकिन फिर भी हाथ से कितने स्पीड से आप लिख लोगे, है ना। आइए देखते हैं, क्वेश्चन आप लोगों ने देख लिया। As the demand for books increased, book sellers all over Europe began exporting books to many different countries. Italy से निकलकर बुक्स, मतलब जिस इटली के, यानी बेसिकली यूरोप की जिस कंट्री में बुक्स की कमी थी, बुक सेलर्स वहां पे एक्सपोर्ट करने लगे। आई थिंक इटली इटली से करते होंगे क्योंकि इटली में ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ होगा कंपेरेटिवली, क्योंकि पहले वहां पहुंची थी। Book fairs were held at different places. अब देखिए ये भाई साहब स्क्राइब हैं।
आप लोग भी स्क्राइब हो, काफ़ी अच्छा लिखते हो, कभी कभी दोस्तों की मदद लेते हो ना एग्जाम में, तब आप लोग, या हाँ जब हम लोग बहुत अच्छा स्क्राइब आप लोग कब हो जाते हो, जब कोई प्रैक्टिकल का वर्क होता है, किसी दोस्त ने कंप्लीट कर दिया है, तो आप भी लोग ला भाई आज मैं स्क्राइब बन जाता हूँ। प्रैक्टिकल वर्क में साइंस का हो गया या एसएसटी का प्रोजेक्ट वर्क हो गया, है ना, तो आप लोग भी इन भाई साहब की तरह स्क्राइब बन जाते हो। देखिए ये ये स्क्राइब हैं भाई साहब, बढ़िया लिख रहे हैं बैठ के, है ना। अब देखिए बुक फेयर, बुक फेयर ये रहा। बुक फेयर तो आप लोग जानते हैं, बुक फेयर आप लोग अटेंड भी करते होंगे, आपको बुक, आप लोगों को बुक पढ़ने का आई होप शौक भी होगा, बुक जरूर पढ़ा करिए, बहुत जरूरी होता है। हाँ, बुक फेयर्स पर हेल्ड। अब देखिए जो इंक्रीजिंग डिमांड थी उसको कैसे मीट किया जा रहा है। पहला क्या क्या उन्होंने, बुक सेलर्स ने बुक्स को एक्सपोर्ट, पहला ध्यान दीजिए इंक्रीजिंग डिमांड को कैसे मीट कर रहे हैं यूरोप में बुक्स फोर्टीन सेंचुरी में जब बुक्स की बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ी, कैसे, पहला तो बुक को एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, दूसरा क्या शुरू कर दिया, बुक फेयर्स अरेंज कराने शुरू कर दिया ताकि लोगों में, लोगों को बुक इजीली अवेलेबल हो पाए, बुक, है ना। उसके बाद ये भी बढ़ा दिया, production of hand written manuscripts was also organised in new ways to meet the expanded demand. तीसरा, चौथा, चौथा पॉइंट, स्क्राइब्स और skilled hand writers were no longer solely employed by the wealthy और इन्फ्लुएंशियल पैट्रन्स। वेल्दी मतलब जैसे रिच पीपल हो गए और किंग्स एंड एम्परर्स वगैरह अपने यहाँ अपॉइंट करते थे स्क्राइब्स को, बट अब कौन से लोग करने लगे, बुक सेलर्स एंड, है ना, स्क्राइब्स और skilled hand writers were no longer solely employed by the wealthy और influence pattern but but increasingly by book sellers. ठीक है, अब पांचवा, more than 50 scribes often worked for one book seller. तो देखिए फिर से मैं क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं कि क्वेश्चन बनेगा कि how was increasing demand for the books in Europe in fourteen century Europe was met. कैसे, चार पांच चीजें बहुत आसान से सुन लीजिए। पहला, बुक सेलर्स ने, बुक सेलर्स से देखो बहुत अच्छी लर्न करने की ट्रिक शेयर करने जा रहा हूं। बुक सेलर्स ने पहला क्या स्टेप लिया, बुक सेलर्स ने पहले तो बुक एक्सपोर्ट करनी शुरू कर दी। अब बुक सेलर्स से दूसरा आंसर निकालो आप, है ना, दूसरा आंसर क्या होगा, बुक सेलर्स ने स्क्राइब्स अपॉइंट कर दिए। पहले स्क्राइब्स कौन अपॉइंट करता था, rich people and influential people, यानी wealthy people and emperors kings वगैरह। तो बुक सेलर्स से हमारे दो पॉइंट निकल आए, है ना। तीसरा, बुक सेलर्स ने क्या किया, बुक फेयर्स अरेंज करवाने शुरू कर दिए, है ना। और एक पॉइंट हमारा क्या है कि जो हैंड रिटन बुक्स का जो प्रोडक्शन था उसे नए तरीके से करना शुरू कर दिया। नए तरीके से मतलब बेसिकली वैसे ही अब उसमें कुछ नया तरीका क्या लाएंगे, मतलब उसको और स्पीड अप कर दिया होगा, कुछ नया तरीका। एक बार फिर से इस पॉइंट को देखते हैं, production of hand written manuscripts was also organised in new ways. तो बेसिकली वही होगा, स्क्राइब अपॉइंट कर दिया। तो ये चार पांच चीजें हैं, आप इसे याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट। इस पे तीन नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। Now will move to the next slide.
दोस्तों अगर आपको मजा आ रहा है, समझ में आ रही चीजें, प्लीज सब्सक्राइब LETS SCORE100, और अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो प्लीज थम्स अप देना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक, अगला अगला टॉपिक हमारा क्या बोलता है, the production of hand written manuscripts. Pen भाग गई थी मेरी। The production of hand written manuscripts could not satisfy the ever increasing demand for the books. भाई हाथ से कितना लिख लोगे, अब पूरा कॉन्टिनेंट यूरोप पड़ा है, हाथ से कितना लिख लोगे, है ना। लिमिटेशन होती है ना ह्यूमन बीइंग की, मशीन थोड़ी है। कॉपिंग, ध्यान दीजिए, इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि जो manuscripts होते हैं, दो क्वेश्चन बन सकता है इस पे कि manuscripts क्या होते हैं, जैसा कि मैंने ऑलरेडी शेयर किया कि बुक्स और documents written by hand, manuscript हो गया। तो इस पे क्वेश्चन बना कि बनेगा कि manuscripts क्या, what are manuscripts and what were its limitations, right. तो ये दो या तीन नंबर में आएगा, दो नंबर में आएगा तो आप कुछ कम पॉइंट्स लिखेंगे, तीन नंबर में आएगा तो सारा पॉइंट्स लिख देंगे। देखिए कॉपिंग वाज, ध्यान दीजिए ये कीवर्ड्स है, copying was an expensive, laborious and time consuming business. पहला ये पहला ये डिमेरिट हो गई। Manuscripts वर फ्रेजाइल, ये देखिए आपको क्या लगता है कि इसकी अगर इस इस बुक के आप पन्ने पलटोगे तो पन्ने पलट तो जाएंगे लेकिन बुक के बाहर <laughs> बुक से बाहर निकल जाएंगे, राइट, इस तरीके से होती थी। ओके, सो फ्रेजाइल, ऑकवर्ड, आप ही बताइए मुझे, would you like to carry such kind of book? Not at all, right. So fragile होती थी, ऑकवर्ड होता था, ऑकवर्ड टू हैंडल होता था, and could not be carried around और रेड इजीली। तो ये limitations थी, इसलिए their circulation, the circulation of hand written books, there means hand written books, circulation therefore remained limited. अब इस पे क्या क्वेश्चन बन सकता है, एक तो मैन्युस्क्रिप्ट क्या होती है और उसकी लिमिटेशन, एक क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा ये क्वेश्चन बन सकता है the production of hand written manuscripts, ध्यान दीजिए आप लोग, इस पे क्वेश्चन बनेगा, the production of hand written manuscripts could not satisfy ever increasing demand for books, explain. तीन नंबर में आ सकता है, है ना, तब भी आप लिखेंगे। अगर केवल लिमिटेशन की बात करेगा तो केवल दूसरा और तीसरा पॉइंट आप लोग लिखोगे। अगर ये वाला क्वेश्चन बनेगा तो उसमें और भी पॉइंट्स लिखोगे, जैसे ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, देखते हैं क्या है, है ना, इसको आप लोग ध्यान दीजिए। With the growing demand for books, wood block printing gradually became more and more popular, है, ठीक है। वुड ब्लॉक प्रिंटिंग की एक्सेप्टेबिलिटी लोगों में बढ़ गई, लोग खूब छपाई करने लगे वुड ब्लॉक प्रिंटिंग से बुक्स की, है ना। By the early by the early fifteenth century, ध्यान दीजिए, अर्ली फिफ्टींथ सेंचुरी मतलब क्या हुआ, अर्ली फिफ्टींथ सेंचुरी मतलब हो गया फोर्टीन हंड्रेड 1400 आप समझ लो कि 1410 मान लो या 1420 मान लो, है ना, अर्ली फिफ्टीन सेंचुरी का मतलब हुआ फोर, है ना, ठीक है। चलिए, तो with the growing demand for books wood block printing gradually became more and more popular हो गए, ठीक है। दूसरा, by the early fifteenth century wood blocks were being widely used in Europe. Europe, ध्यान दीजिए, एक बहुत बड़ी बड़ी अच्छी बात यहां पे निकल के आ रही है कि अर्ली फिफ्टीन सेंचुरी यानी 1415 या 1420 मान लीजिए या 1425 मान लीजिए, क्या करें, वुड ब्लॉक्स वर, अब देखिए प्रिंट टेक्नोलॉजी इटली, इटली में कब पहुंची, 1295 यानी थर्टीन सेंचुरी, थर्टीन सेंचुरी, और 100 ईयर्स लगे। अब बोल रहे हैं ना अर्ली फोर्टीन सेंचुरी यानी अर्ली फोर्टीन सेंचुरी यानी 1400 समथिंग में, within hundred years, within hundred years printing technology, wood block printing technology पूरी यूरोप में फैल गई। नॉलेज बांटने से बढ़ती है, ये अपने आप में फिर से साबित हो रहा है, राइट। चलिए देखते हैं, तो ये हो गया widely used in Europe to print. अब देखिए, अब केवल बुक्स की छपाई, मतलब लेटर्स ही नहीं, वुड ब्लॉक से केवल लेटर्स ही नहीं प्रिंट हो रहे थे, जैसा कि हम लोगों ने जापान में भी पढ़ा था, अगर आप लोगों को याद हो कि पहले बुक्स वगैरह छपती थी, उसके बाद लोगों ने टेक्सटाइल पे, प्लेइंग कार्ड्स पे भी प्रिंट करना शुरू कर दिया था। याद कीजिए आप लोग, एक पैराग्राफ है। तो widely used in Europe to print textiles, ये देखिए ये टेक्सटाइल प्रिंट होना शुरू, ये देखिए स्पेन का है, जैसे मैंने बहुत ढूंढ के निकाला इंटरनेट से, ये थर्टीन सेंचुरी का है स्पेन का। तो कपड़ों पे भी आप लोग जानते हैं ना, जैसे टी शर्ट पे प्रिंट, टी शर्ट पे प्रिंटिंग, अब आप लोग तो जानते हैं आज, आजकल काफ़ी मशहूर हो प्रिंटिंग, प्रिंट की शर्ट्स एंड प्रिंट पहले से ही रहा है बेसिकली, है ना। आजकल तो मग वगैरह पे हैप्पी बर्थडे होता है, मग पे भी प्रिंटिंग होती है, है ना, आप लोग जानते ही हैं। So print text, print to print textiles, playing cards आप लोग जानते हैं, and religious pictures with simple brief text. इसकी एक पिक्चर है, अभी अगली स्लाइड में आपको दिखाऊंगा कि सिंपल ब्रीफ टेक्स्ट होता था और रिलीजियस पिक्चर होती थी, जैसे हम लोगों के यहाँ देवी देवताओं की या जीसस की पिक्चर होती है, उनके नीचे थोड़ा बहुत लिखा होता है, जैसे जय माता दी या जीसस क्राइस्ट का कुछ, या you know जो सिख रिलीजन के लोग होते हैं उसी से रिलेटेड चीज़ें लिखी रहती हैं चीज़ें, है ना। चलिए देखते हैं आगे क्या है। तो बेसिकली आगे रहा अपना, there was clearly a there was clearly a great need for even quicker. अब देखिए वुड ब्लॉक से छपाई हो रही धुआंधार दिन रात, बट जो डिमांड है वो फुलफिल नहीं हो पा रही। अब एक ऐसी टेक्नोलॉजी की जरूरत महसूस करी जा रही थी जो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग से भी तेज काम कर रही हो। अब गुटेनबर्ग को पिक्चर में एंट्री मारनी पड़ेगी, है ना। चलिए उनकी भी एंट्री करा देते हैं, आइए पहले इसे देख लेते हैं क्या है। There was clearly a great need for even quicker and cheaper, दोनों बातें हैं, quicker and cheaper reproduction of text. This could only be with the invention of a new print technology.
नाउ अपना प्रिंट टेक्नोलॉजी का, जिस टेक्नोलॉजी ने दुनिया में रेवोल्यूशन ला दिया, he is going to appear in the picture. तो let's welcome to mister Gutenberg. अच्छा, एक चीज आप लोग और देख लीजिए बिफोर हम लोग ये पढ़ें, ये वाला देखिए आप लोग ध्यान दीजिए, इसमें ध्यान देने की बात है। चाइना से कहाँ पहुंचा प्रिंट? इटली, राइट। अगर इटली वालों ने छुपा के रखा होता भाई साहब, तो आप बताइए क्या ये जर्मनी पहुंच पाता? नहीं पहुंच पाता, है ना। अब इटली से प्रिंट पहुंच गया जर्मनी, जर्मनी पहुंच, पहुंचा और ये गुटनबर्ग भाई साहब ने, we are very grateful to him. आप लोग तो मन में गाली तो नहीं देंगे आप लोग, लेकिन कभी कभी लगता होगा कि अगर गुटनबर्ग ने printing press न बनाया होता तो इतना परेशान <laughs> होना पड़ता। चलिए खैर, अब तो हम इसे हटा नहीं सकते, इसका फ़ायदा ही उठा लेते हैं, है ना। चलिए देखते हैं Gutenberg and the printing press. The अब जैसे महसूस किया गया कि बुक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है, सप्लाई उतनी नहीं है, है ना, बुक्स चीप भी होनी थी, है ना। अब चूंकि स्क्राइब्स बुक्स लिखेंगे तो चीप थोड़ी होगी, है ना। द आप लोग कहेंगे सर हमें बुला लेते, <laughs> हम लोग छाप देते, हम लोग छापने में मास्टर हैं, है ना। द ब्रेक थ्रू अकर्ड एट, ध्यान दीजिए ये जगह का नाम, Strasbourg Germany, and Johannes Gutenberg developed the first known printing press in the 1430s। ध्यान दीजिए एक चीज आप लोग नोटिस करो, 1295 में गुटेनबर्ग लेके इटली पहुंचे, जर्मनी भी पहुंच गया, पूरे यूरोप में फैल गया। 1430s, ध्यान दीजिए डेढ़ सौ साल भी नहीं लगे, 1430s में इन्होंने एक तरह का प्रोटोटाइप बना दिया, आप कह सकते हैं। बेसिकली 1295 मतलब क्या हुआ, थर्टीन सेंचुरी आप लोग बोल सकते हो, पांच ही साल तो बाकी थे, थर्टीन है ना, पांच साल बाकी थे थर्टीन सेंचुरी में, तो देखो नॉट इवन 150 ईयर्स बंदे ने टेक्नोलॉजी बना डाली। आइए देखते हैं, तो सैल्यूट टू गुटेनबर्ग, देखते हैं 1430s में इनका प्रोटोटाइप बन के तैयार हो गया और इन्होंने इसे परफेक्ट कब किया था, 1448 में। ये देखिए 1448 में गुटेनबर्ग ने इस अपने सिस्टम को परफेक्ट कर दिया। और सच बता रहा हूं, बंदे ने बड़ी अच्छी, मतलब अभी अब एक बार इसे पढ़ लेते हैं, फिर अभी नेक्स्ट स्लाइड पे इनकी बहुत अच्छी जो पूरी टेक्नोलॉजी थी, मैंने बहुत अच्छा स्लाइड तैयार किया है, आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। उससे पहले देख लेते हैं इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा। इस पर क्वेश्चन ये बन सकता है, थ्री मार्कर ही बनेगा, फाइव मार्कर तो नहीं बन सकता, थ्री मार्कर क्वेश्चन बनेगा, फाइव मार्कर भी बनेगा तो आप लोग कर लोगे। अगर थ्री मार्कर में क्वेश्चन बनेगा तो कैसे बनेगा, क्वेश्चन ये हो सकता है, how did Gutenberg get the idea of printing press, what were its effects and which was the first book he printed. तो यही तीन क्वेश्चन मेनली बन सकता है, तीन नंबर में भी आ सकता है, पांच नंबर में भी आ सकता है, जैसा भी आएगा उसी हिसाब से आप लोग वर्ड लिमिट के हिसाब से आप लोग लिख लेना। चलिए देखते हैं। अब गुटेनबर्ग देखिए, किसी पर्सन का जो बैकग्राउंड होता है ना, वो बहुत ही अफेक्ट करता है उसके कि वो लाइफ में क्या करता है। और एक चीज इससे और साबित होगी कि लर्निंग कभी भी नुकसान नहीं देती, लर्निंग से हमेशा फायदा ही होता है। इसलिए मैं आप लोगों को बोलूंगा जहां भी लर्निंग का चांस मिले please learn, because you basically आप या मैं तभी हम लोग ग्रो करते हैं जब हम लर्न करते हैं। So basically no learning no growing. तो चलो हम नेगेटिव की बात नहीं करेंगे, we will learn and we will grow. आइए देखते हैं। Gutenberg was the son of a merchant, ठीक है, and grew up on a large agricultural estate. इनके पिताजी के पास बहुत खेत बाड़ी था। जैसे हम लोगों के यहाँ शादी के लिए लड़के देखने जाते हैं ना, तो बोलते हैं अरे भाई लड़के के पास, लड़के के पिताजी बहुत प्रॉपर्टी है, खेत बाड़ी बहुत बढ़िया है, खूब प्रॉपर्टी है। तो भाई साहब भी उसी तरीके से थे, प्रॉपर्टी थे बहुत ज़्यादा, ठीक है। From his childhood, from his childhood he had seen, ध्यान दीजिए, वाइन एंड ऑलिव प्रेसेस। समझाता हूं, बेसिकली ग्रेप्स को क्रश करके वाइन बनाई जाती थी। ऑलिव क्या होता है, ऑलिव ऑयल आप लोग जानते ही हो। तो ऑलिव, आप लोगों को मैं एक चीज बोलूंगा कि आप लोग ना जहां पे मस्टर्ड मतलब ऑयल मिल, कभी मौका मिले तो ऑयल मिल को देखने जरूर जाइए। सरसों डालते हैं या मूंगफली डालते हैं या नारियल डालते हैं, उसको कैसे ऑयल में बदल देता है, आप उसे देखेंगे तो इनके printing press को और भी अच्छे से समझ पाएंगे। खैर गुटेनबर्ग का printing press तब उस तरीके का नहीं था, लेकिन थोड़ा बहुत आप लोगों को समझने का, आज का जो मॉडर्न printing press है ना, जो ऑफसेट printing press जहां पे आप लोगों का क्वेश्चन पेपर और बुक छपता है, बिल्कुल ऑयल मिल जैसा ही होता है। अगर मौका मिले तो do visit oil mill and see how things go there. चलिए आगे बढ़ते हैं। सो ऑलिव प्रेस और वाइन प्रेस से इनको आइडिया मिला, तो एक तो ये हो गया पहला आइडिया इससे मिला, ध्यान दीजिए। He also learn the art of polishing stones, please ध्यान दीजिए। पहला तो ये देखिए तेल निकालने का काम या ग्रेप्स वगैरह को क्रश करने का काम, वाइन बनाने का काम में आती थी। दूसरा उन्होंने मौका मिला, बेसिकली वो बड़े बड़े इंटरेस्टिंग पर्सन नहीं है, ही कीप्स लर्निंग। कभी olive and wine and olive press सीख रहे हैं, कभी ये फिर टोटली डिफरेंट काम, कभी सुनार का काम सीख रहे हैं। बंदा, बंदे में दम था, बंदा, बंदे ने सीखा तभी तो ग्रो किया है ना, ध्यान, ध्यान दीजिए। So he also learn art of polishing stones, goldsmith बन गए and became master goldsmith, he mastered the art. इतना ही नहीं, दूसरा ये पहला आइडिया ये हो गया, दूसरा आइडिया भी ये सब मिलकर इनको printing press बनाने में हेल्प करेंगे। He acquired the expertise to create lead moulds used for making trinkets. ये समझाता हूं ट्रिंकेट क्या होता है। देखो ज्वेलरी दो तरीके की होती है, एक तो सुनार जो गोल्डस्मिथ होता है उसको अपने हाथों से बनाता है तो वो काफी एक्सपेंसिव होती है। दूसरी क्या होती है, मोल्ड्स, रेडीमेड मोल्ड्स होते हैं, नोज रिंग के, ईयर रिंग के रेडीमेड मोल्ड्स होते हैं। मेटल को, गोल्ड या सिल्वर को पिघलाया, उसे में डाल दिया, ठंडा होके, ठंडा हो गया फिर निकाल लिया, तो वो कंपेरेटिवली चीपर होती है इन कंपेरिजन टू जो हाथ से बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए भाई साहब ने यहाँ पे लर्निंग ली, he acquired the expertise to create lead moulds अब इन्हीं लेड मोल्ड्स की हेल्प से ए बी सी डी अभी दिखाऊंगा आगे आप लोगों को। हाँ, lead moulds use for making trinkets. तो इससे क्या आइडिया निकाला, ड्राइंग ऑन दिस नॉलेज। ध्यान दीजिए ये तीनों चीजें, ये आइडिया, इन तीनों चीजों से उनको आइडिया मिला। पहला, बहुत गंदा हो गया, मिटा देता हूं, आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। पहला, पहला आइडिया कहां से मिला? हम्म, पहला आइडिया कहां से मिला? वाइन एंड ऑलिव प्रेस से। दूसरा पॉलिशिंग स्टोन से। तीसरा लेड मोल्ड से, जिसे ट्रिंकेट बनाते थे। अब क्या हुआ, drawing on these three points, drawing on this knowledge, Gutenberg adapted existing technology to design his innovation, which is printing press. क्या हुआ, the olive press provided the model for the printing press. अब जैसे ऑलिव, अब चलिए उस स्लाइड पे, चलो उसे खत्म करें तब चलते उस स्लाइड पे। The olive press provided the model for the printing press and the moulds were used for casting the metal type. चलिए देख ही लेते हैं, आपको, आप लोगों को ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। देखिए अब हम लोग यही देखने जा रहे हैं कि ऑलिव प्रेस, हम लोग यही देखने जा रहे हैं कि olive press and moulds were use for casting the metal types for the letters of the alphabets. देखते हैं इसे, ये देखिए, ये भाई साहब की इन्वेंशन आ गई। आप लोग ध्यान दीजिए, इनके ना printing press की तरफ बाद में चलेंगे, पहले इस, इसके ना बेसिक्स समझ लेते हैं। ये वाला आप लोगों को समझने में काफ़ी दिक्कत हो, होती होगी, बट आज प्रश्न में दूर हो जाएगी। देखिए उन्होंने क्या किया, जो ये हम लोगों ने ये लाइन पढ़ी मोल्ड्स, ये देखिए हम लोगों ने जो ये लाइन पढ़ी है, ये वाली लाइन यहाँ देखिए मोल्ड्स, चलिए अंडरलाइन ही कर देता हूँ। Moulds were used for casting the metal types for the letters of the alphabet. A से लेकर जेड कर तक उन्होंने क्या किया, ये देखिए ए से लेकर के जेड तक, हाँ, हो जाएगा, दोनों साथ में चल जाएगा, गुड। चलिए ए से लेकर जेड तक भाई साहब ने क्या किया, ध्यान दीजिए, ये देखिए ए से जेड तक लेकर के ढेर सारी ए बी सी डी ये सारा उन्होंने लिख डाला, multiple A's, multiple B's, multiple C's, basically A से लेकर जेड तक इस तक लिख डाला। अब ठीक है, ये फ्रेम है, मान लो अगर इनको लिखना है हु, हु लिखना है तो हालांकि इसमें डब्ल्यू नहीं दिया है, मान मान लो अगर हु लिखना है तो क्या करेंगे, डब्ल्यू को इसमें डाल देंगे, एच को इसमें डाल देंगे, ओ को इसमें डाल देंगे, एक वर्ड इनका तैयार। इसी तरीके से और भी फ्रेम्स होते हैं, तो हु आर यू, दूसरे फ्रेम में ए आर ए आर, उसके वाई ओ यू, फिर क्वेश्चन मार्क, है ना। अब लगा के फिर देखिए कैसे करेंगे, उस वाले के लिए थोड़ा ऊपर चलना पड़ेगा। इस तरह से लेटर लिखने के बाद देखिए ये, अब देखिए जैसे इसमें लिखा है, जो भी लिखा है, थोड़ा बहुत छोटा है, दिख नहीं रहा है, ये देखिए उसको इस ये मेटल फ्रेम होता है, देखिए ये देखो मेटल फ्रेम ये रहा। अब यहाँ दोनों तरफ से कर दिया, लेटर्स भाग ही नहीं सकते। और ये ये भी देखो अपने आप में, जैसे ये लिखा है एक मिनट, मैंने ट्राई नहीं करी पढ़ने की, कुछ उल्टा दिख रहा है। खैर देखिए, अब देखिए ये फोर लेटर, फोर या फाइव लेटर का अक्षर है, ये दो लेटर का, आ, दो, दो लेटर का वर्ड है, ये तीन लेटर का वर्ड है। अब देखिए ये फ्रेम है, मेटल फ्रेम। पहले देखिए समझे, पहले इंडिविजुअल वर्ड्स को उठाया, सॉरी इंडिविजुअल अल्फाबेट्स को उठाया, एक वर्ड बना, ये दो वर्ड बना, तीन वर्ड बना, पूरा देखिए सेंटेंस बढ़ गया। अब पूरा सेंटेंस तो मेटल फ्रेम के बीच में लगा के उसे टाइट कर दिया, ये हिल ही नहीं सकते कभी, राइट। तो इस तरीके से उन्होंने किया था। अभी थोड़ा सा पीछे चलते हैं और समझते हैं इसे अच्छे से। हाँ अब देखिए, देख लीजिए, फॉर एग्जाम्पल ये देखिए पूरा ए बी सी डी लिखा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, ये ये रहा सी उल्टा रखा हुआ है, ये रहा बी और ये रहा ए। इसी तरह उन्होंने multiple A to Z letters बना के रखे थे। अब फॉर एग्जाम्पल ये रहा, देखिए, हाँ ये रहा, ये देखिए ये वर्ड्स, ये वर्ड का फ्रेम है, ये वर्ड का फ्रेम है, वो पूरा पैराग्राफ का फ्रेम था। फिर से देखें, पहले वर्ड का फ्रेम आप लोग समझ लो। अब देखो, मान लीजिए हमें कैब लिखना है, तो यहां से उन्होंने सी उठाएंगे, गुटनबर्ग भाई साहब सी यहां सेट कर दिया, फिर ए उठाएंगे, ए यहां सेट कर दिया, फिर बी उठाया, बी यहां सेट कर दिया, क्या हो गया कैब। मान लो कैब इज हियर लिखना है, या कैब, कैब अराइव्ड, या कैब सोल्ड, चलो मान लेते हैं, मान लो लिखना है कैब सोल्ड, तो यहाँ लिख दिया एस ओ एल डी, ये हो गया। अब ये लेटर, अब इसके जो ये, ये देखो यहां से जो बिखरे हुए फुटकर में लेटर पड़े हुए थे, यहां पे कैब सोल्ड करके फिट कर दिया फ्रेम में। अब इस फ्रेम को कहां लगाएंगे, ध्यान दीजिए, अब इस फ्रेम को उठा के यहां लगाएंगे। ये देखिए ये पैराग्राफ जो है यहां लगा दिया, और फिर इसको फिर फ्रेम में डाल दिया। भागो मत भाई, चलिए कैसे भागोगे, नहीं भागोगे, ठीक है। ये देखिए, तो बेसिकली पहले वर्ड्स को फ्रेम में डाला, मोल्ड्स, वर्ड्स को, वर्ड्स को मोल्ड्स की, मोल्ड्स की हेल्प से ए से लेकर जेड तक मल्टीपल लेटर छाप लिए, फिर उनको, फिर वर्ड्स को फ्रेम में डाला, फिर पैराग्राफ को फ्रेम में डाल के देखिए लॉक कर दिया, हिलेगा ही नहीं, कहीं नहीं जा सकता, है ना। चलिए पिछले स्लाइड पे चलते हैं, देखते हैं और क्या क्या है। हटो भाई, हम्म, देखते हैं क्या क्या है। बेसिकली आप यहाँ जाओ, हम्म, ये तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया कि उन्होंने मोल्ड की हेल्प से ढेर सारे मल्टीपल एबीसीडी, और आप लोगों ने देखा होगा प्लास्टिक के, जब हम लोग छोटे होते हैं या घर में आप लोगों का कोई छोटा बच्चा हो तो देखो प्लास्टिक के ए बी सी डी होता ना प्लास्टिक का, तो वही इन्होंने प्लास्टिक का नहीं बनाया था, इन्होंने मेटल का बनाया था, राइट। ऐसे कोई ऐसे मल्टीपल, मल्टीपल ए बी सी डीज देख लीजिए, ये रहा, ऐसे मल्टीपल ए बी सी डीज बना लेते थे। उसके बाद जैसा कि आप लोगों ने देखा, इसमें दो चीज आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आप लोग ध्यान दीजिए। ये फुटकर ए बी सी डी को पहले वर्ड्स का, ये वर्ड का मोल्ड है, ये वर्ड का फ्रेम है, इसमें देखो पेंच लगे हैं बेसिकली, इसमें, इसमें कर दिया, और फिर उन इंडिविजुअल वर्ड्स को ऐसे रखते गए, है ना, और फिर इंडिविजुअल वर्ड्स को ऐसे रखते गए। चलो इसको इधर कर देता हूँ। हाँ, अब यहाँ पे तो देखो, यहाँ से अब अच्छे से समझा सकता हूँ मैं। यहाँ से फुटकर वर्ड्स, फुटकर अल्फाबेट्स को उठाया, इसमें वर्ड बनाया, इसी तरीके से ढेर सारे वर्ड्स बने, इस फ्रेम में रख दिया, पूरा पैराग्राफ बन गया। अब इसी से छपाई करेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब हम लोग यहाँ पे आ गए, ये हमारा नेक्स्ट स्लाइड है और इस पे दूसरा क्वेश्चन बनेगा। देखते हैं, पढ़ते हैं, फिर समझते हैं। आई होप अभी तो हम लोगों ने देखा कि वो लेटर्स को अरेंज कैसे करते थे, अभी डिटेल में नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे कि गुटनबर्ग का जो printing press था कैसे काम करता था। हाँ, आइए देखते हैं पहले द न्यू टेक्नोलॉजी, यानी जो प्रिंटिंग वाली टेक्नोलॉजी आई थी गुटनबर्ग वाली, the new technology did not entirely displace the existing art of producing books by hand, छपाई, wood block printing, no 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 sorry, wood block printing नहीं, हाथ से बुक लिखने वाले। द न्यू टेक्नोलॉजी यानी गुटनबर्ग की printing press did not entirely displace the existing art of producing books by hand, manuscripts की बात कर रहा है, right. In fact printed books at first closely resembled the written manuscripts in appearance, क्योंकि लोगों को उसकी आदत पड़ी हुई थी ना, हाथ से लिखे बुक की आदत पड़ी हुई थी, तो इनिशियली जो प्रिंटेड बुक्स होती थी उनके जो लेटर्स होते थे अल्फाबेट्स, वो हाथ से ही लिखे जैसे होते जैसे ये देखो ना, ये प्रिंटेड बुक्स है, लेकिन आपको ऐसा दिखेगा स्टाइल में। बेसिकली देखो, मान लो ये ऐसे लिखा जाता रहा होगा, तो प्रिंटिंग में जो देखो वो भी ऐसे ही लिखा गया है। तो जैसे हाथ से लिखे जाते थे अल्फाबेट्स, वैसे प्रिंटिंग में भी, इनिशियली प्रिंटिंग में भी वैसे ही होते थे। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है, है ना, लिखा भी है। In fact printed books at first closely, ध्यान दीजिए, क्लोजली रिजेंबल्ड, यानी बिल्कुल वैसे ही दिखती थी कि जैसे हाथ से लिखे हुए लेटर्स दिखते हैं, written manuscripts in appearance and layout, setting भी लेटर्स की वैसी होती थी। द मेटल लेटर्स इमिटेटेड, यानी गुटनबर्ग ने, जैसे हम लोग लिखते हैं ना, मान लो जैसे, हाँ बेसिकली एक एग्जांपल समझ लेते हैं। The metal letters imitated the ornamental hand written styles. Metal letters को देख करके ऐसा लिखता था जैसे कि हाथ से ही लिखा गया हो, फील लाने के लिए ऐसा किया गया था। Borders were illuminated by hand with foliage, ये देखिए फूल पत्ती बनाते थे, फॉलिएज मतलब फूल पत्ती। ये देखिए जो बॉर्डर्स, बॉर्डर्स छोड़ दिए जाते थे, ये देखिए ये फूल पत्ती लगा के सजाया गया है, ठीक है। Borders were illuminated by hand with foliage and other patterns, और डिफरेंट टाइप के पैटर्न से डिपेंड करता था कि जो जिसने बुक खरीदी वो कैसा पैटर्न उसे पसंद है, उसी हिसाब से। हाईली कस्टमाइज, कस्टमाइजेशन आज रॉयल्स रॉयस का ही नहीं होता, बुक्स का भी होता था पहले, this is not new, right, ठीक है। एंड इलस्ट्रेशंस वर पेंटेड।
बुक को बेसिकली सजा दिया जाता था, डेकोरेट कर दिया जाता था, जैसे कि एक यहाँ पे दिख रही है, मिटा दे रहा हूँ, आप लोग देख लिया, ऐसे सजा दिया जाता था। ये देखिए ऐसे सजा दिया जाता था, जैसे आप लोग देख सकते हैं ना, ठीक है। इन द बुक्स, हाँ, in the books printed for the rich spaces for the decoration was kept blank on the printed page. दिखाता हूं आपको, आप लोग ये देख सकते हो, नहीं कहाँ भाग गया यार, आप इससे समझ सकते हो वो चीज़, आ, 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 हाँ इससे समझ सकते हो। ये देखिए ऐसे आ, छोड़ दिया जाता था जगह, ऐसी जगह छोड़ दी जाती थी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो ऑलरेडी मतलब इस बुक को एलुमिनेट किया गया है, है ना, लेकिन इस तरीके से जगह छोड़ दी जाती थी। ये देखिए, तो जो लोग रिच लोग होते थे वो अपने हिसाब से इन मार्जिन्स पे जैसा देखिए, जैसे यहाँ पे अलग अलग तरीके, यहाँ पे तो है ना ह्यूमन इमेजेस बनी है, तो जैसा जिसको पसंद होता था वो ऐसे करा लेता था, अपने बुक को सजवा लेता था बेसिकली। जैसे हम लोग गाड़ी खरीदते हैं तो एक्सेसरी एक्सेसरीज लगवाते हैं ना, वैसे ही लोग बुक को सजाते थे, है ना। आइए देखते हैं इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, है ना। चलिए देखते हैं। तो ये हम लोगों ने पढ़ लिया, ये भी देख लिया, ये भी देख लिया। बॉर्डर, हाँ, बॉर्डर्स वर इल्यूमिनेटेड बाय, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। And in the books, in the books printed for the rich spaces for the decoration, मैंने दिखा दिया आप लोगों को, was kept blank on the printed pages, समझ लिया आप लोगों ने। अब इससे क्या होता था, एक स्पेशल की फील, जैसे गाड़ियां निकालते हैं ना स्पेशल एडिशन, या आई थिंक गाड़ियों को और भी चीज़ें जो स्पेशल एडिशन में आती हैं, पेन भी आती है, और भी जो रिच लोगों के जो टेस्ट होते हैं वो अलग ही होते हैं, आपको पता ही है, है ना। Each purchaser could choose the design and decide on the painting school that would do the illustration. Painting school मतलब पेंटिंग स्कूल में नहीं जाते थे, पेंटिंग स्कूल का मतलब कौन सी पेंटिंग स्टाइल उनको पसंद है, मार्जिन्स पे, बुक के मार्जिन्स पे आप लोगों ने देखा, जैसे मैंने इमेज दिखाया, जैसी पेंटिंग वो चाहते थे अपनी मनपसंद ऑर्डर देके बनवा लेते थे। समझो आप लोग बुक से हेट तो नहीं करते होगे, ये नहीं बोलूँगा आप लोग बुक से हेट करते हो, लेकिन देखो लोग बुक से कितना प्यार करते हैं, बुक से कितना सजा के रखते हैं। इनफैक्ट हम लोग भी जब पढ़ते थे बचपन में अपनी बुक्स को काफ़ी सजा के रखते थे। आई होप आप लोग भी, आप लोग भी रखते ही होंगे, ऐसा नहीं है, बुक से तो प्यार करते हैं तभी तो पढ़ाई कर रहे हैं आप लोग, है ना, और तभी तो अच्छे नंबर भी आएंगे आपके, है ना। चलिए अब यहाँ पे हम देख सकते हैं, एक बार एक बार आप लोग नज़र मार लीजिए, ये देखिए बुक आज बहुत अच्छे से सजाई गई है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, ओ हाँ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा, हाँ ये भूल रहा था मैं, क्वेश्चन क्या बनेगा इस पर क्वेश्चन ये बन सकता है, ध्यान दीजिए, इस पर क्वेश्चन ये बन सकता है, हाँ, कि the new technology did not entirely displace the existing art of producing books by hand, explain. ठीक है, मान लो बुक तो छप गई, ध्यान दीजिए बुक तो छप गई है ना, लेकिन रिच लोग तो आपको पता है बुक लिखवाते थे, इसलिए हाँ हाथ से लिखाई का भी काम जारी था, लेकिन जो बुक्स छपी छपाई होती थी उन पे भी तो मशीन तो उसमें इतना डेवलप नहीं हुई थी, उन पे भी जो बुक्स की बॉर्डर को सजाने का काम होता था वो भी तो हाथों से ही होता था, राइट। तो इस पर क्वेश्चन नहीं बनेगा कि the new technology did not entirely displace the existing art of producing books by hand.
तो बुक्स तो हाथ से लिखी ही जा रही थी रिच पीपल के लिए, अल्ट्रा रिच पीपल के लिए, एरिस्टोक्रेटिक सर्कल के लिए। साथ ही साथ जो रिच पीपल की बुक्स होती थी, बाद में कुछ रिच, रिच लोगों ने भी प्रिंटेड बुक्स को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया, लेकिन बुक्स की जो मार्जिन्स होते थे उसको सजाने का काम हाथों से तब भी होता था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये दो नंबर में आ सकता है, तीन नंबर में, डिपेंडिंग ऑन द मार्क्स आप आंसर को बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं गुटनबर्ग के प्रेस को डिटेल में। ध्यान दीजिए, पहले इनका फ्रेम समझते हैं। देखिए ये printing press का इनका ये फ्रेम है, इधर कट गया थोड़ा सा। देखिए ये ना हैंडल है। अब देखिए olive press and wine press समझते हैं। अब तो सिलिंड्रिकल हो गया है, जो ऑयल मिल में आप लोग जाओगे ना सिलिंड्रिकल होता है, है ना। आप देखोगे जो लोग गांव के बच्चे हैं समझेंगे, जैसे कि सरसों है, सरसों से जब हम तेल निकालते हैं तो जो उसका क्या बोलेंगे, जो बाय प्रोडक्ट होता है जिसे खल या खली बोलते हैं, आप लोग देखेंगे वो बाहर निकल, अब मतलब आप ऑयल मिल विजिट करके फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस लेके आपको मजा आएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये देखो स्क्रूज है, इस हैंडल को अगर पीछे की तरफ करोगे तो ये जो हैंडल को अगर पीछे की तरफ करोगे तो प्लेटन ऊपर जाएगी, आगे की तरफ खींचोगे तो ये प्लेटन नीचे की तरफ आएगी। पहले ये समझा देता हूं फिर आप लोगों को दिखा। देखो होता क्या था, जैसे आपको समझाया कि पहले फ्रेम में वर्ड्स को डाल दिए, फिर बड़े फ्रेम में पूरा पैराग्राफ सेट हो गया। अब पैराग्राफ सेट हो गया नीचे, ये देखिए मान लीजिए कि इस पर सारा एबीसीडी लिख करके इस पर हो गया, ठीक है। उसके बाद हाँ मान लीजिए एबीसीडी सारा लिख गया, उसके बाद उस पर इंक लगा दिया, है ना, इंक लगा दिया, उसके बाद उसके पेपर रख दिया। बात को समझिए, देखिए समझा रहा हूँ। ये जो नीचे वाला एरिया है, हाँ ये जो नीचे वाला एरिया है इसे लोअर प्लेटन बोलते हैं, लोअर प्लेटन, ठीक है। लोअर प्लेटन पे अक्षर लिखे हुए हैं, इंक लगी हुई है, पेपर रखा हुआ है। अब मान लीजिए हैंडल जहां यहां भाई साहब ने खींचा हुआ है, यहां नहीं, मान लो यहां है। अब यहां से, यहां से मान लीजिए यहां से खींच के यहां तक आएगा तो खूब बढ़िया दबा देंगे अच्छे से, तो बहुत शार्प इमेज छप जाएगी। कभी कभी आप लोग वो टाइपराइटर चलाओ ना, टाइपराइटर ऐसा लगता है कि टाइपराइटर ने इतनी जोर से चोट मारी है कि दूसरी पेज के इस तरफ अगर टाइपराइटर ने चोट मारी है तो दूसरी तरफ अक्षर उभर करके दिखता है, तो बिल्कुल उसी तरीके से, है ना। तो जब इन्होंने इधर खींचा तो ये देखो ये अपर प्लेटन है, राइट, ये अपर प्लेटन है, ये पेपर रहा, ये पेपर के नीचे आ, मेटल टाइप है जिस पर कि लेटर्स रखे हुए हैं, इंक लगी हुई है। जैसे खींचेंगे जोर से खींच देंगे अच्छे से, उसके बाद तो खींचेगी नहीं, तुरंत प्रिंट हो जाएगी। फिर उसको पीछे कर देंगे, फिर ये पेपर निकाल लेंगे, हो गई छपाई, है ना। तो ध्यान से समझिए, ये अपर प्लेटन है, नीचे लोअर प्लेटन होता है, और इस पेपर के नीचे लेटर्स छपे हुए हैं, सारे रखे हैं इस बोर्ड पे, और उस पर इंक लगी हुई है, है ना। तो आई होप मैंने समझा दिया आप लोगों को। चलिए देख लेते हैं, वही सब लिखा है इस पर। अगर क्वेश्चन आएगा अटेम्प्ट भी कर लो, जरा फास्ट देखते हैं। नोटिस द लॉन्ग हैंडल आप लोगों ने देख लिया, अटैच टू द स्क्रू। अच्छा ये स्क्रू जब पीछे करोगे ना तो यहाँ ऊपर निकल आएगी।
जैसे आप लोग देखो ना पेचकस से, स्क्रू ड्राइवर से अगर आप लोग ऐंठो, अगर ऐसे ऐंठते जाओ तो पीछे की तरफ बढ़ता है ना, उसी तरह से, उसी तरह बिल्कुल तो उसी तरह से स्क्रू है ये, है ना। This handle was use to turn the screw and press, press down the platen over the printing block, है ना। <laughs> प्रिंटिंग ब्लॉक आप लोगों ने समझ लिया है ना। That was placed on the top of a sheet of damp paper. Paper को डैम्प कर देते नहीं तो फट जाएगा, गीला रहेगा पेपर सही रहेगा, टाइट रहेगा पेपर तो जैसे ही खींचेंगे छेद हो जाएगा, पेपर फट जाएगा। हम्म। Gutenberg develop the metal type for each of the 26, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ए से लेकर के जेड तक बंदे ने सारे लेटर्स जो गोल्ड स्मिथ की नॉलेज ली थी काम में आ गई ना। इसलिए नॉलेज जब भी मिले ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लेने की कोशिश करिए। If you learn only then you will grow. It applies to everyone, every one of us, right. तो बंदे ने देखो गोल्ड स्मिथ का नॉलेज काम में आ गया, ए से लेकर जेड कर तक। अच्छा, गुटनबर्ग भाई साहब ने बहुत माल छापा होगा उस टाइम पे, और पता है इन लोगों ने, इन्होंने गुटनबर्ग ने इंक भी अलग से, इन्होंने ऑयल बेस्ड इंक बनाई, क्योंकि जो वाटर बेस्ड इंक थी इनकी प्रिंटिंग प्रेस में काम नहीं कर रही थी, तो इसीलिए प्लीज कीप लर्निंग, है ना। चलिए, तो 26 characters of the Roman alphabet, A B C D अपना, and devised a way of moving them around so as to, इसे मूवेबल बोला गया, so as to compose different words of the text. चलिए, this came to be known as the movable typing. इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि what was Gutenberg's movable type printing machine and it remained the basic print technology over next 300 years. Books could now be produced much faster than was possible when each print block was prepared. अब कार्विंग में क्या होता है, अब इसमें A B C D एक बार बना दिया, देखिए ए बी सी डी एक बार बना दिया, देखिए डब्ल्यू एच ओ लिखना था वो लिख दिया। अब मान लीजिए हाउ लिखना है, ध्यान दीजिए, अब अगर कार्व हो गया लकड़ी पे तो W H O W H ही रहेगा, उसे आप हाउ नहीं बना सकते। अगर हाउ कैसे बनाओगे, अगर आप उसे हाउ बनाने की कोशिश करोगे तो कार्विंग ही खराब हो जाएगा, लकड़ी का गुटका ही खराब हो जाएगा। लेकिन इसमें बिल्कुल कर सकते हो, क्यों? अब इसमें ऑर्डर ही चेंज करना है। उन्होंने ए बी सी डी ऐसी बनाई ही थी कि एच ओ को वहीं रहने दो, डब्ल्यू को ये देखो उठाया, अरे भाई तुम क्यों उठ रहे हो, ये लो यहाँ लगा दिया डब्ल्यू, चूंकि मूवेबल था ना, वो का हाउ बना दिया। तो गुटनबर्ग भाई साहब को सैल्यूट है। चलिए, अब मैंने आप लोगों को जब एक्सप्लेन कर रहा था ना तो एक स्लाइड मैंने छोड़ दी थी, मुझे अभी याद आया, हाँ यहाँ पे, क्योंकि इस पर हम लोगों ने क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनेगा ना, तो हम लोगों ने किया नहीं, एक बार कर लेते हैं इसे। मैं यहाँ तक आ गया था कि ऑलिव प्रेस, हम्म, कि olive press provided the model, वो जो पेचकस वाला स्क्रू ड्राइवर वाला, वो ऑलिव प्रेस ऐसे जब उसे खींच देते थे तो प्लेटन पे ध्यान दीजिए, वाइन प्रेस और ऑलिव प्रेस, वाइन प्रेस और ऑलिव प्रेस कैसे का, प्रेस कैसे काम करते थे, जब हैंडल खींचते थे तो देखो ये लोअर प्लेटन जिसपे अब लेटर रखा जा रहा है।
लेटर हो गया, उसके ऊपर लेटर रखा है, इस पर इंक लगा के पेपर रख देते थे। पहले क्या होता था, ये देखिए, ये दोनों ये अपर प्लेट, ये अपर प्लेटन हो गया, ये लोअर प्लेटन हो गया। अब स्क्रू खींचा तो क्या हो गया, इसे दब गई। जब दबा दोगे अंगूर को तो जूस निकल जाएगा, ऑलिव ऑयल को दबा दोगे जूस निकल जाएगा, मूंगफली नारियल दबाओगे तो सबसे तेल निकल जाएगा। तो उसी चीज़ से उन्होंने पिक कर ली थी printing press बनाने का आइडिया, है ना। तो यह लिखा है the olive press provided the model for printing press and moulds, moulds की वजह से एबीसीडी बंदे ने बना डाली लेटर की, मल्टीपल एबीसीडी जैसे आप लोगों ने इमेज में देखा भी है ना, स्लाइड में देखा है ना, कास्टिंग द मेटल टाइप। उसके बाद देखो अब, अब उन्होंने पहले कब बनाए, फोर्टीन थर्टीज में, 18 साल इनको लगे, 18 साल में बंदे ने सिस्टम को परफेक्ट कर दिया, यानी बाय 1448। ये भी क्वेश्चन आएगा कब उन्होंने परफेक्ट किया, है ना। उसके बाद इन्होंने पहली बुक भी प्रिंट करी, बाइबल, क्रिश्चियन थे ना, about 180 copies were printed and it took 3 years, 3 साल लग गए। और उस, उस टाइम के हिसाब से ये बहुत कम टाइम था, है ना। चलिए मुझे एकाएक याद आ गया, आप लोग कहोगे सर आप भूल जाते हो, बहुत भुलक्कड़ हो आप, मैंने कहा मौका नहीं दूंगा आप लोगों को बोलने का, है ना। चलिए अब हमारा ये आ गया, देखते हैं इसमें क्या क्या है, समझते हैं। और गुटेनबर्ग वाले स्लाइड पे क्या क्वेश्चन बनेगा कि how did, how did Gutenberg get the idea of printing press. तो दो चीज, एक तो जो गोल्ड स्मिथ की मा-, गोल्ड, गो, मास्टर गोल्ड स्मिथ बन गए थे, वहां से एबीसीडी के लेटर्स बनाने के मिल गया, और ऑलिव एंड, uh, वाइन प्रेस से उनका मॉडल मिल गया स्क्रू वाले सिस्टम से, है ना, printing press का। चलिए अब इस पे देखते हैं, इस पे हाँ दिख तो रहा है सारा। चलिए, in the 100 years between four, अरे भाई साहब, हम्म, चलिए ध्यान देते हैं। हाँ, in the 100 years between 1450 to 1550 printing presses were set up in most countries of the Europe, most countries of the Europe, Italy से जर्मनी, फिर पूरे country, most countries of the Europe, अच्छी बात है ना। प्रिंटर्स और चाइना इतनी टेक्नोलॉजी, पेपर की टेक्नोलॉजी, अगर चाइना ना दबा के बैठा होता तो हिंदुस्तान नज़दीक है चाइना से कि, आ, इटली नज़दीक है? आप लोग सोचो ना, चाइना बड़ा होशियार खिलाड़ी है। Printers from Germany travel to, अब देखिए पहले इटली था, अब जर्मनी हो गया, जर्मनी टेक्नोलॉजी के मामले में तब से आगे है, आज नया नहीं है। Printers from Germany travel to other countries seeking, Germany Europe, Europe continent में ही, seeking work and helping start new printing presses. As the number of printing presses grew, book production boomed. Printing press अब पहले मान लो पहले इटली या जर्मनी में थी, अब ऑलमोस्ट हर कंट्री में है, यूरोप के ऑलमोस्ट हर कंट्री में, तो बुक बहुत ज़्यादा बुक्स का प्रोडक्शन हुआ, मजा आ गया, लोग खूब पढ़ाई कर रहे थे। नॉवेल, आप लोग अपने, अ, पेरेंट्स और ग्रैंड, ग्रैंड पेरेंट्स से बात करिए, मैं सच बता रहा हूँ, आज से ज़्यादा नहीं 15-20 साल पहले, चलो दो, हाँ 20 साल पहले लोग नॉवेल्स पढ़ते थे, बच्चे बड़ी आ, कार्टून की बुक्स पढ़ते थे, बड़ी इंटरेस्टिंग बुक्स पढ़ते थे, तो इतना ज़्यादा टीवी वीवी देखना अच्छी बात नहीं माना जाता था, आज भी नहीं माना जाता। पेरेंट्स आप लोगों को बोलते होंगे, आप लोगों को क्या यार मम्मा पापा बोलते रहते पढ़ो पढ़ो कितना पढ़ो, है ना। चलिए देखते हैं। हाँ क्या होगा, बुक बूम हो गया, क्योंकि लोग लिखा है ना, printers from Germany travel to other European countries seeking work and helping people start new printing presses. अब क्या हुआ, ध्यान दीजिए, the second half of the fifteenth century, यानी second half of the fifteenth century, यानी second half of the fifteenth century मतलब 1450 से लेके 1500 के बीच में, 1450 से लेके 1500 के बीच में, the second half of the fifteenth century saw 20 million, ध्यान दीजिए 1400 यानी 1450 से लेकर 1500 के बीच में 20 million copies of printed books flooded the European markets. अब यही ध्यान दीजिए, the number went up in the sixteen century, sixteen century मतलब 1500 से लेकर के 1599, ढेर सारे बच्चों को कंफ्यूजन होती है, सेंचुरी इस तरीके से 100 ईयर्स आगे चलती है, है ना। इसे 1500 है ना, 15000 से लेकर के 15999 के बीच इसको सिक्सटीन सेंचुरी बोलेंगे, है ना। तो number went up in the sixteen century to about 200, ध्यान दीजिए 20 20 10 या 200 मिलियन कॉपीज। देखिए कितनी जल्दी प्रोग्रेस हुई। दिस शिफ्ट फ्रॉम, ध्यान दीजिए, this shift from hand printing to mechanical printing led to the print revolution. तो इस पर क्वेश्चन बनेगा, इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा, दो मार्कर या तीन मार्कर बन सकता है कि how how did how did hand printing, हाँ, how did shift from hand printing to mechanical printing lead to the print revolution, right. एक तो क्वेश्चन बन सकता है, दूसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है, इसी बन सकता है कि how were, please ध्यान दीजिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, how were printing presses set up in most countries of the Europe in the hundred years between 1450 to 1550। आप लोग जानते हैं ये सारा पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट उसी के बारे में बात करता है, तो इस तरीके से क्वेश्चन बन सकता है दो या तीन नंबर का। तो डिपेंडिंग ऑन दैट अपने आंसर को बड़ा या छोटा आप लोग कर सकते हैं। हम लोग अभी थोड़ा सा चैप्टर खत्म कर लेते हैं, हम लोग ना फिर आंसर राइटिंग भी सीखेंगे कि टू मार्कर है तो कितना लिखना है, थ्री मार्कर है कितना लिखना है, और मान लीजिए वही सेम टॉपिक टू मार्कर में आ गया तो उसे छोटा कैसा करना है, या वही सेम टॉपिक फाइव मार्कर में आ गया तो उसको एनलार्ज कैसे करना है, एक्सप्लेनेशन कैसे बढ़ानी है, वो भी सीखेंगे। नेक्स्ट वीक से कर लेंगे हम लोग, है ना। आइए देखते हैं, ये एनसीईआरटी में पिक्चर दी हुई है आप लोगों को, आप लोगों ने देखा होगा। आइए इसे हम समझते हैं। बेसिकली प्रिंटर्स की प्रिंटिंग शॉप, देखिए ये तो किस लैंग्वेज में लिखा है, यूरोपीय, यूरोप की कोई लैंग्वेज है।
आप लोगों आप लोगों में से किसी को पता है तो बताइए, किस लैंग्वेज में कमेंट करिए क्या लिखा है। बेसिकली प्रिंटर की वर्कशॉप है तो ऐसे उसी से जुड़ा कुछ लिखा होगा, किसी का नाम लिखा होगा कि जैसे हम लोगों के यहाँ लिखा रहता है ना कि कुमार प्रिंटिंग शॉप, इस तरीके समथिंग लाइक दैट, है ना। आइए देखते हैं। अब ये कह रहे हैं, ध्यान दीजिए, a printer's workshop sixteen century, this picture depicts what a painter's sorry printer's shop looked like in the sixteen century. Sixteen century जैसे हम लोगों ने देखा, सिक्सटीन सेंचुरी क्या हुआ, फिफ्टीन हंड्रेड से लेकर के फिफ्टीन हंड्रेड नाइनटी नाइन, राइट। हमारे यहाँ <laughs> प्रिंटिंग तो पढ़ेंगे हमारे यहाँ प्रिंटिंग कब आई है ना, सेवनटीन सेंचुरी में थी। देखते हैं, a printer's shop looked like in the sixteen century, all the activities are going on under one roof. Basically Europe में काफी प्रिंट डेवलप कर गया था, एक ही छत के नीचे सारी चीजें हो रही थी। अब देखते हैं, in the foreground on the right, in the foreground on the right, ये रहा भैया, क्या हो रहा है, कंपोजिटर्स आर एट वर्क। अभी जैसे हम लोगों ने समझा था, दो चीजें होती है यहाँ पे देखो, यहाँ पे भाई साहब क्या कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको समझाया था एबीसीडी ढेर सारा लिखा रखा है। अगर मान लीजिए जैसे हु लिखना है तो इस वाले फ्रेम में, मान लीजिए हु लिखना है तो इस वाले फ्रेम में ये भाई साहब, ये भाई साहब अभी पढ़ेंगे क्या कर रहे हैं, उठा के डब्ल्यू एच ओ, तो ये फ्रेम हो गया। दूसरा आर लिखना है तो इसमें रखेंगे R A R E how R, फिर इस फ्रेम में रखेंगे यू वाई ओ यू। तो ये तो इनका काम है, है ना। लेकिन ये कंपोजिटर होता है, ये बेसिकली लेटर्स को सेट करेंगे और जो कंपोजिटर होता है वो पूरा पैराग्राफ सेट करेगा और टेक्स्ट पूरा बनाएगा, है ना। समझते हैं, यहां समझते हैं। In the foreground the right compositors are at work while the galleys, ये गैलीज है, ध्यान दीजिए, galleys are being prepared and ink is being applied. ध्यान दीजिए, ये इंक देखो भाई साहब, ये इन्होंने सेट कर दिया, अब यहाँ ये इंक लगा रहे हैं, है ना, छपेगा कब, हाँ ये हो गया। Being applied on the metal types in the background the printers are turning the screws. आपको पता है जैसे हैंडल है पीछे की तरफ कर दिया था, उठ गया पैलेट, जैसे इधर खींचेंगे तो लोअर प्लेटन और अपर प्लेटन बीच में पेपर को दबा दिया, छप गया इस तरीके से, है ना। तो ये देखो ये, ये सब भाई साहब लोग यही कर रहे हैं, देखो हैंडल खींच रहे हैं, है ना, ये पेपर लगा हटा रहे होंगे, ये खींच रहे होंगे, पेपर लगा हटा रहे होंगे ये, है ना, नया पेपर रखेंगे छप गया तो, है ना। And near them proof readers, proof reader आप लोग जानते हैं बुक छपने के बाद ना प्रूफ रीडिंग करते हैं, ग्रामर की स्पेलिंग्स एंड पैराग्राफ में क्या गलत लिखा है, क्या सही लिखा है, कॉमा पंक्चुएशन, ये सब देखते हैं ना प्रूफ रीडर का। At work right in front the final product, ये देखो फाइनल प्रोडक्ट रखा है छप करके, देखिए इधर भी पेज छपा है, इधर भी पेज छपा है, है ना। And the double page printed दिखा दिया ऑलरेडी, है ना। और printed sheets stacked in piles, ये देखिए रखी हुई हैं, वेटिंग टू बी बाउंड। यार इन्हें अभी नहीं कुछ आप लोगों को कभी मौका मिले ना तो ऑफसेट प्रिंटिंग प्रेस में जरूर जाइए, गुटनबर्ग वाला चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आएगा। एक बहुत अच्छी वीडियो भी अवेलेबल मुझे है यूट्यूब पे दिखी थी, उसका आ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप लोग जरूर देखें, आपको बहुत मजा आएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, कीप लर्निंग कीप ग्रोइंग, जल्दी ही मिलता हूं एक और ही मजेदार वीडियो के साथ। Thank you so much.